Dwivedi and you are watching on air Bharat और इस समय हम आप पहुंचे हैं उसी सेम लोकेशन में जहां पर उस घटना का वारदात को अंजाम दिया गया था। यहीं पर वो शख्स आया था जिसने बॉडी के टुकड़े टुकड़े करते हुए सारी जो बॉडी पार्ट्स हैं वो इसी जंगल में डाले थे। कुल 35 टुकड़े करते हुए बताए गए थे कि 35 टुकड़े उसने बॉडी के किए थे और आप देख सकते हैं कितने पीछे मेरा, मेरे पीछे कितना घना जंगल आपको दिखाई दे रहा होगा। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि दो बजे रात को वो बॉडी के पार्ट्स फेंकने यहाँ पर आता था और उसने इस घटना को अंजाम दिया था। आपको पहले ही हम बता चुके हैं कि किस तरीके से मुंबई में उस शख्स की अपनी गर्लफ्रेंड के साथ मुलाकात हुई थी और वो दोनों प्यार में पड़े। इसके बाद घर वालों के मना करने के बावजूद लड़की ने लड़के का पीछा नहीं छोड़ा और वो उससे प्यार करती रही, जिसके बाद दोनों ने फैसला किया कि वो दिल्ली साथ में आएंगे, लिव इन में रहेंगे। और वो जो शख्स था, जो उसका बॉयफ्रेंड था, वो यहाँ पर लड़की के साथ chhatarpur इलाके में एक फ्लैट में रहने लग गया। उसके बाद दोनों के बीच अक्सर कहासुनी होने लग गई, लड़ाई झगड़े होने लग गए और लड़ाई झगड़े काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लग गए। और अचानक से उस शख्स ने अपनी गर्लफ्रेंड की गला घोट करके हत्या कर दी, जिसके बाद इस क्राइम को पूरा फुल अंजाम दिया गया और इस घने जंगलों के बीच वो बॉडी पार्ट्स के टुकड़े लाता था और एक-एक कर पूरे 18 दिन अलग-अलग दिन फेंकता था। और आप देख सकते हैं कि पीछे मेरे जो जंगल है वो कितना घना दिखाई दे रहा है कि दूर-दूर तक यहाँ पर आपको कहीं इंसान नहीं दिखेगा। और जो भी अगर हम बात करें दिन, ये क्योंकि शाम का वक्त हो रहा है और भले हम दिन की भी बात करें तो भी कोई शख्स जो है वो यहाँ पर आ, इस जंगल में आने की ज़रूरत नहीं करता। तो बहुत ही बड़ी बात है कि रात के आधी रात के, रात नहीं आधी रात के वो शख्स इस जंगलों में आता था और अलग-अलग टुकड़े यहाँ पर आ कर के वो डालता था। लेकिन सबसे बड़ी चुनौती की बात यह है कि पाँच महीने बीत चुके हैं और इतना बड़ा ये जंगल है और इसमें पुलिस के लिए बहुत चुनौती भरी बात हो जाएगी कि वो इन पार्ट्स को कलेक्ट कर पाती है कि नहीं, क्योंकि वैसे ही ऑलरेडी छः महीने बीत चुके हैं इस घटना को। तो ये एक बहुत ही बड़ी बात अपने में है कि चैलेंज है एक तरीके से। और लेकिन आप देख सकते हैं कि अभी मैं यहाँ पर मौजूद हूँ जिस लोकेशन में मैं टीम के साथ आई हुई हूँ, तो भी ये मुझे काफ़ी डरावना लग रहा है जंगल। और ये बहुत ही अहम बात यहाँ पर हो जाती है कि किस अ, मानसिक रूप से वो क्या बीमार था कि क्या था, कि कैसी स्थिति, मानसिक स्थिति थी उसकी कि वो ऐसे डरावने जंगल में, क्योंकि ऐसे आप जान सकते हैं कि किस मानसिकता को वो व्यक्ति रहा होगा कि आधी रात के वो इस जंगलों में आता था और इस घटना को उसने अंजाम दिया। लेकिन अब बड़ी बात ये होती है कि क्या पुलिस इस चुनौती को सॉल्व कर पाएगी।